और भाई डिस्प्ले की बेजल्स तो देखो यार, मेरे को लगता है कि ये जो डिस्प्ले ना 6000 में भी महंगी है। सही वीडियो पे आए हो भाई। आज हम बात करने वाले हैं Oppo a78 5G के बारे में। एंड गाइस आपने इसके ऊपर भर भर के तारीफें सुनी होंगी, फोन बहुत ही तगड़ा है भाई। और मेरे को तो सोचकर अफसोस आ रहा है भाई उन लोगों का जो लोग इस वाले फोन को ऑफलाइन लेकर आएंगे। मतलब ऑनलाइन तो कोई लेने से रहा नहीं भाई, क्योंकि ऑनलाइन जो भी ये फोन लेगा स्पेसिफिकेशन तो देखकर लेगा ही, उनको पता चल जाएगा ये क्या है नहीं है इस वाले फोन में। और भाई साहब प्राइस पता है कितनी रख दी है, 19,000 रुपया। बाप रे बाप, इतना में तो भाई इससे तगड़ा फोन आ जाए। चलो कोई नहीं भाई, अगर आपने इस वाले फोन को ले लिया है तो क्या ही कर सकते हैं भाई, हम तो कुछ नहीं कर सकते, सॉरी। लेकिन अगर आपने नहीं लिया है भाई तो आपका पैसा तो बचा ही सकते हैं हम, क्योंकि भाई इस वाले फोन में ओप्पो वाले ने ऐसा रायता फैलाया है कि भाई हजम ही नहीं हो रहा है मेरे को भाई। तो इस वीडियो में हम आपको 8 ऐसे मेजर प्रॉब्लम के बारे में बताएंगे। 8 नहीं, I think ये पूरी प्रॉब्लम की दुकान ही है, तो देख लो कैसी दुकान है। बाकी भाई अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं करा है तो भाई लाइक कर दो और सब्सक्राइब करने का मन करे एंड तक तो सब्सक्राइब करके भी जाना। तो चलो सबसे पहले मैं आपको इसकी कुछ हाईलाइटिंग पॉइंट के बारे में बता देता हूँ, उसके बाद मैं आपको इसकी कमियों के बारे में बताऊंगा भाई। तो अगर बात करूं दोस्तों इसकी पहली हाईलाइटिंग पॉइंट की, तो भाई ऑफलाइन वालों को टारगेट करके लॉन्च कर रहे हैं, तो 8 GB की रैम दी है, 128 GB की स्टोरेज दी है, और भाई 8 GB तक आप बढ़ा भी सकते हो। और डिजाइन वगैरह तो देख ही रहे होंगे आप, डिजाइन वगैरह भी काफी सही है भाई। तो यही दो चीज ना ऑफलाइन कस्टमर को ज्यादा अट्रैक्ट करता है। एक तो भाई जो सेलर रहेगा वो बोलेगा कस्टमर को भैया इस समय पता है 8 GB का रैम है और डिजाइन वह देख रहे कितना खतरनाक है, बस यही पे दुकान वाला पोर्ट लेगा कस्टमर को और बेच देगा, बाकी सारी चीज नहीं बताएगा उसको कि क्या है नहीं है इसमें। इसमें भाई 5000 mAh की बैटरी भी दे रखी है और 33 वोट का फास्ट चार्जर भी है। एंड गाइस ये phone out of the box Android 13 के साथ आता है और आपको कलर OS 13 देखने को मिल जाएगा। और भाई इसमें LPDDR4X RAM, UFS 2.2 की स्टोरेज देखने को मिल जाती है, तो स्टोरेज स्पीड भी ठीक है। और हाँ, डुअल स्टीरियो स्पीकर दे रखा है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है और 5G phone है तो आपको 6 5G band के सपोर्ट देखने को मिल जाता है, तो ठीक है 5G आएगा सपोर्ट करेगा। अब देखो ये सारी चीजें है ना, मेरे को लगता है ठीक है, यहाँ पे अच्छा काम करा गया है, लेकिन अगर प्राइस के अकॉर्डिंग देखो ना तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं चीजें और अच्छी हो सकती थी भाई। अब हम बात करते हैं मेन मुद्दे की, इसमें क्या कुछ कमियां दी है ये लोग। तो उससे पहले भाई आप ना मेरे से नेगेटिव वे में जाना ना फिर ब्रांड से, भाई वो कमियां देगी ही और हम बताएंगे ही भाई, क्योंकि हमारा काम है आपका पैसा बचाना, समझ में आ रहा, शक्तिमान है भाई हम। चलो बात करते हैं यहाँ पे पहली कमी की। भाई इस वाले फोन में कौन हिसाब से ऐसे डिस्प्ले दी है, मेरे को कुछ समझ ही नहीं आ रहा भाई। पहली बात तो कि इसमें HD+ display दे रखा है, जहां 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। एंड गाइस इस पे भाई पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन है, ये भी कंफर्म नहीं है भाई, यहाँ पे सूत्रों के अनुसार पता चला है कि भाई पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन है, लेकिन ब्रांड के इधर से कंफर्म नहीं है कि कौन सा प्रोटेक्शन है। और भाई डिस्प्ले की बेजल्स तो देखो यार, मेरे को लगता है कि ये जो डिस्प्ले ना 6000 में भी महंगी है, लेकिन भाई साहब ना तो फुल HD+ display दिया है, ना ही भाई कोई हाईएस्ट रिफ्रेश रेट दिया है। 90 हर्ट्ज वैसे इनफ है, लेकिन प्राइस पॉइंट के हिसाब से 120 हर्ट्ज हो सकता था भाई। इतनी प्राइस ले रहे हैं, 90 हर्ट्ज दे रहे हैं, कैसे चलेगा भाई, हजम ही नहीं हो रहा है मेरे को भाई। 5G बना के और अपने ब्रांड वैल्यू के नाम पे इतना ज्यादा कॉस्ट कटिंग करेंगे भाई, पैसा पेड़ पे फलता है का हम लोग के घर पे। इसमें प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का दिया है, ठीक है भाई हजम कर लेंगे हम, लेकिन अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस नहीं है भाई। अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस होता कि नहीं होता बताओ आप कमेंट करके। चलो ठीक है, अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी नहीं दिए, हम ज्यादा शिकायत नहीं करेंगे, लेकिन 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिए हैं, और वो भी पता है कहाँ पे, सामने ही में दिया हुआ, कहीं दूसरी जगह नहीं दिया है, लेकिन वाटर ड्रॉप नॉच के साथ दिए भाई। 2023 में वाटर ड्रॉप नॉच देंगे बताओ, पंच होल देना चाहिए। वाटर ड्रॉप नॉच भाई थोड़ा पुराना हो गया, आउटडेटेड लगता है। इसमें भाई 4K video recording करने का ऑप्शन भी नहीं दिया है। 4K तो छोड़ो भाई, फुल HD 60 FPS का भी ऑप्शन नहीं दिया है, वो भी नहीं है भाई। क्या ही कर रहे भाई लोग, मतलब इतना ज्यादा ऑफलाइन वाले कस्टमर के साथ चीट करोगे भाई। सिर्फ तुम डिजाइन दिखा के और रैम रोम दिखा के इतना ज्यादा तुम लूटोगे उनको। और अभी तो रुको, इस वाले फोन में अपडेट से रिलेटेड कुछ नहीं बताया कि अपडेट देंगे कि नहीं देंगे। एंड्रॉइड 13 तो दे दिए, लेकिन वही रहेगा मेरे को लगता है। ये लोग क्लियरिटी नहीं दिए कि हम अपडेट देंगे या नहीं देंगे। इसमें जो processor दिया है भाई मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700। वैसे देखो भाई इस वाले processor को मैं बेकार नहीं कह रहा हूँ, processor काफी अच्छा है, परफॉर्मेंस भी आपको डे टू डे यूज में अच्छी निकाल कर दे देगा। लेकिन पता है भाई ये वाला जो processor है ना 11,000 में फेंकाते फिर रहा, मतलब 11,000 में कोई नहीं पूछ रहा भाई, 11,000 में मिल जा रहा है ये processor अभी के टाइम पे, लावा ब्लेज 5G में देख लोगे जाके। तो भाई मेरे को नहीं समझ में आ रहा है कि ओप्पो वाले इतना पैसा ले क्यों रहे हैं भाई। जहां तक मेरे को लगता है इस वाले फोन में सब कुछ एवरेज ही है, जो कि भाई आपको यही सेम चीज 15,000 के रेंज में मिल ही जाएगा। तो मेरे को जहां तक लगता है कि ओप्पो वाले जो पैसा ले रहे हैं ना वो अपने ब्रांड वैल्यू के ऊपर ले रहे हैं। दूसरा भाई 8/128 दे दिया, डिजाइन अच्छा बना दिया, 5G दे दिया, और भाई क्या ही अच्छा किया है इसमें 50 मेगापिक्सल का कैमरा, हाँ इसको भी ऐड कर लो। तो ये सारी चीजों को देखकर चलूँ ना तो फिर भी इस वाले फोन के लिए ना 16,000 रुपया बहुत ही ज्यादा हो जाता है भाई। लेकिन मैं आपको इस वाले फोन को रिकमेंड नहीं करूंगा भाई, ये फोन बिल्कुल भी वर्थ नहीं है, और खासकर 19,000 के रेंज में भाई, 19,000 के रेंज में भाई इससे तगड़ा फोन मौजूद है भाई मार्केट में। इसको क्यों देखना, फिर आंख बंद कर लो, इसकी तरफ से आंखें हटा लो, समझ में आ रहा ना। बाकी अगर आपको इससे बेस्ट फोन चाहिए, नहीं बताऊंगा इस वीडियो में, बहुत लोग कमेंट करेंगे भाई अगले ब्रांड से पैसा खाया होगा, इसकी बुराई कर रहा और उसकी तारीफ कर रहा। तो ऐसा करो आप भाई, आप Instagram पे आ सकते हो या फिर भाई कमेंट करो, मैं आपका रिप्लाई कमेंट में ही दे दूंगा। बाकी अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और भाई बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे रखना। मिलते हैं फिर से किसी और ऐसे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय मेरे भाई।